Hello friends, आज की इस वीडियो में हम सीखेंगे माइक्रोसॉफ्ट वर्ड 2007 में हम हेडर एंड footer का यूज कैसे करते हैं। यहाँ पे दिया गया है हेडर एंड footer.
तो दोस्तों पहले हम ये समझ लेते हैं कि हेडर एंड footer होता क्या है। तो देखिए, मान के चलिए कि आपके पास 20, 30, 50 या फिर 100 पेज की कोई वर्ड फाइल हो सकती है और आप चाहते हो कि सभी पेजेज के ऊपर कोई एक टाइटल आ जाए। जैसा कि आप यहाँ पे देख रहे हो, ये टाइटल मैंने दिया है। अब ये जो टाइटल है ये सभी पेजेज के ऊपर इसी तरह का है, आप देख सकते हो इसको। यहाँ पे सभी पेजेज के ऊपर ये एक ही टाइटल है। तो ये हमारा हो गया दोस्तों हेडर। अब नीचे आते हैं और यहाँ पे आपको जो ये ब्लैक लाइन दिखाई दे रही है, इसके नीचे जो भी टेक्स्ट आपको दिखाई दे रहा है ये ये हमारा है footer. तो ये जो footer है ना, इसमें मैंने एक तो डेट यूज किया है, डेट, और ये हमारा फाइल पाथ मैंने यूज किया है। इसके अलावा यहाँ पर आ रहा है ये पेज नंबर। तो इस तरह से मैंने ये यूज किया है यहाँ पे, और ये सभी पेजेस के ऊपर कुछ ऐसे अप्लाई होता है। देखिए पेज नंबर है वो नंबरिंग की तरह दिखाई देगा, वन टू थ्री फोर करके, और ये देख सकते हो सभी के ऊपर ये अप्लाई हुआ है। अगर आपको इस तरह का डॉक्यूमेंट तैयार कर रहे हैं तो आप ये हेडर एंड footer का यूज कर सकते हैं। ये सभी पेजेस के ऊपर अप्लाई हो जाता है। हमें सिर्फ एक पेज पे काम करना है और ये सभी के ऊपर अप्लाई हो जाता है। तो आइए आपको समझ में आया होगा। तो मेरे पास तो ये छः पेज हैं, आपके पास हो सकते हैं बीस, तीस, पचास, सौ, डेढ़ सौ पेज। तो उनके ऊपर आप ये हेडर एंड footer को यूज कर सकते हो। तो चलिए चलते हैं कंप्यूटर स्क्रीन पे और वहाँ पे डिटेल में सीखते हैं।
तो हेडर एंड footer को यूज करने के लिए हमको यहाँ पे आना है हेडर। यहाँ पे दिया गया है हेडर, यहाँ पे footer है। तो मैं हेडर पे क्लिक करता हूँ और यहाँ पे हेडर की मेरे को काफ़ी सारी स्टाइल देखने को मिलती है। इनमें से मैं कोई भी एक स्टाइल ले सकता हूँ जो भी मेरे को पसंद है। तो मैं यहाँ पे ये वाली स्टाइल ले लेता हूँ, इस पर क्लिक करूँगा तो यहाँ पर ये स्टाइल इस तरह से अप्लाई हो जाती है। इसके साथ ही यहाँ पर डिज़ाइन टैब भी आ जाता है। अब हम जो भी हेडर एंड footer में यूज करेंगे वो सब यहाँ से हम डिज़ाइन टैब से ही करेंगे। जैसे पेज नंबर हो गया, footer हो गया और डेट एंड टाइम, कोई पिक्चर वगैरह यूज करना है तो ये सब हम डिज़ाइन टैब से ही करेंगे। तो ये हमारा हेडर हो गया। अगर हमको footer में जाना है तो हमें गो टू footer पे क्लिक करना है। तो हम footer में आ जाएंगे। यहाँ पे कर्सर यहाँ पे आ गया। तो यहाँ पे हमें जो भी यूज करना है वो हम यहाँ पे यूज कर सकते हैं। अब यहाँ पे ये जो हेडर है इसको मैं एडजस्ट भी कर सकता हूँ ऊपर नीचे अगर मेरे को करना है। जैसे यहाँ से कुछ इस तरह से ऊपर करना है, यहाँ से कुछ ऐसे, तो इसको मैं एडजस्ट कर सकता हूँ अपने अकॉर्डिंग। तो मैं इतना ही रखूँगा और यहाँ पे मैं कोई भी टेक्स्ट है वो टाइप करना चाहता हूँ वो कर देता हूँ, यानी डॉक्यूमेंट का टाइटल क्या है वो दे सकता हूँ। तो मेरा जो कंटेंट है वो ज्योग्राफी से रिलेटेड है, तो मैं यहाँ पे टाइप कर देता हूँ मैं अपना टाइटल ह्यूमन ज्योग्राफी। ठीक है, मैंने यहाँ पे टाइप किया। अब मैं कंट्रोल ए प्रेस करूंगा और सिंपल इसको मैं बोल्ड वगैरह करना चाहूँ तो कर सकता हूँ, या फिर मैं ऐसे सेलेक्ट करूँगा इसको और यहाँ से बोल्ड इस तरह से साइज बढ़ा सकता हूँ और यहाँ पे कलर वगैरह चेंज करना है तो वो भी कर सकता हूँ। यहाँ से फॉन्ट चेंज कर लेता हूँ मैं कैलिब्री। अब ये सारी फॉर्मेटिंग हम होम टैब से भी कर सकते हैं। तो मैं कुछ इस तरह से ही इसको रखूँगा, ठीक है। और इसको मैं थोड़ा सा एडजस्ट कर लेता हूँ ऊपर की तरफ।
इस तरह से। तो ये मैंने दोस्तों यहाँ पे बना लिया हेडर। अब इसी तरह से हम footer भी यूज कर सकते हैं। अब मैं आऊँगा नीचे, यानी कि गो टू footer क्लिक करूँगा और यहाँ पे मैं कुछ, यहाँ पे मैं जो भी यूज करूँगा वो यूज कर सकता हूँ।
तो मैं footer में एक स्टाइल अप्लाई करना चाहता हूँ तो मैं footer में जाऊँगा।
और कोई एक स्टाइल इनमें से ले लूँगा, जो भी स्टाइल मेरे को पसंद है। क्लिक किया, ये स्टाइल यहाँ पे आ चुकी है। अब दोस्तों यहाँ पे मैं अप्लाई करना चाहता हूँ डेट एंड टाइम। तो डेट एंड टाइम का यहाँ पे ऑप्शन दिखाई दे रहा है आपको, यहाँ पे जाना है डेट एंड टाइम और यहाँ पे क्लिक करेंगे, कोई भी एक फॉर्मेट सेलेक्ट कर लीजिए जो भी आपको करना है। मैं इस तरह सेलेक्ट करूँगा, यहाँ पे ओके पे क्लिक कर देता हूँ। यहाँ से अगर आप इसको चेक करके रखोगे तो ये ऑटोमेटिक अपडेट होता रहेगा। ओके करूँगा मैं, इसको मैं सेलेक्ट करके यहाँ से बोल्ड कर लेता हूँ। यहाँ से बोल्ड साइज बढ़ाना है तो वो भी मैं बढ़ा सकता हूँ। तो यहाँ पर मैंने जो डेट है वो भी यहाँ पे इंसर्ट कर लिया है, ठीक है। अगर आपको टाइम अगर आपको टाइम मेंशन करना है तो फिर से यहाँ पे जाना है, यहाँ पे जो टाइम का फॉर्मेट है वो ले लेना है आपको इस तरह, तो वो यहाँ पे आ जाएगा, ठीक है। अगर आपको केवल टाइम लेना है तो टाइम आप यहाँ से सेलेक्ट कर सकते हो, ठीक है। यहाँ से मैं इसको कैंसिल कर देता हूँ। तो ये मेरा डेट हो गया। एंड यहाँ पे देखिए ऑटोमेटिक यहाँ पे पेज का नंबर ऑटोमेटिक आ जाता है। अगर आपको ये अलग से लेना है तो अलग से भी आप यहाँ से पेज नंबरिंग में जाएंगे, आपको टॉप में, बॉटम में, पेज मार्जिन एंड यहाँ पे करंट पोजीशन जहाँ पर भी लेना है आप इजीली कोई भी फॉर्मेट यहाँ से ले सकते हो। तो यहाँ पे जो मैंने स्टाइल सेलेक्ट किया ना, इसमें ऑलरेडी पेज नंबरिंग आती है, तो यहाँ पे हम इस तरह से इनको देख सकते हैं। अब जो मैंने यहाँ पे अप्लाई किया है ना हेडर एंड footer, ये सभी पेजेस के ऊपर अप्लाई हो चुका है, देख सकते हो आप। मैं इसको थोड़ा सा कंट्रोल के को दबा करके स्क्रॉल डाउन कर लेता हूँ। देखिए सभी के ऊपर ये अप्लाई हो चुका है हेडर और ये हमारा footer, ठीक है। इस तरह से हम हेडर एंड footer को यूज कर सकते हैं। व्यू में जाकर के हंड्रेड परसेंट। तो दोस्तों अगर आप यहाँ पे चाहते हो कि फाइल पाथ है वो भी आ जाए तो फाइल पाथ आप इजीली ले सकते हो। यहाँ पे कर्सर है तो यहाँ पे मैंने कर्सर रखा और सिंपल यहाँ पे जाऊँगा मैं क्विक पार्ट्स में, यहाँ से फील्ड्स में, यहाँ से मैं सेलेक्ट कर लेता हूँ डॉक्यूमेंट इन्फॉर्मेशन, यहाँ से file name, add path to file name और यहाँ से ओके। तो यहाँ पे हमारा जो फाइल पाथ है वो आ चुका है, यानी हमारा डॉक्यूमेंट कहाँ पे सेव है ये हमारा यहाँ पे आ चुका है, ठीक है। अगर आपको इसको थोड़ा नीचे करना है, गैप देना है, तो आप कर्सर को यहाँ रखिए, इंटर प्रेस करिए तो ये गैप इस तरह से हो जाएगा। यहाँ से मैं इसको इस तरह से एडजस्ट कर सकता हूँ, ठीक है। इसके अलावा यहाँ पे जाना है क्विक पार्ट्स में और यहाँ से डॉक्यूमेंट प्रॉपर्टी पे यहाँ पे हमको ऑथर नेम, ऑथर देना है, कोई ऑथर का नेम देना है या फिर आपको कमेंट्स करना है, कंपनी का name, address, company address, email वगैरह कुछ भी यूज करना है तो आप यहाँ से इजीली यूज कर सकते हो। अगर आप कोई बुक वगैरह टाइप कर रहे हो तो ऑथर का नेम दे दीजिए, पब्लिश डेट यानी कि आपकी बुक कब बनी तो वो डेट आप दे सकते हो, जैसे कि मैंने अभी डेट एंड टाइम यूज किया था, तो उस तरह से हम यूज कर सकते हैं। अब यहाँ पे मैं गो टू हेडर पे क्लिक करता हूँ, मैं हेडर पे आ चुका हूँ दोस्तों, ठीक है। अब दोस्तों यहाँ पे दिया गया है प्रीवियस सेक्शन, नेक्स्ट सेक्शन, ये क्या है?
तो देखिए, अगर आपके MSword file में आपने अलग-अलग सेक्शन बना रखे हैं, दो पेज के अलग सेक्शन, तीन पेज का अलग सेक्शन, या फिर हर पेज का अलग-अलग सेक्शन बना रखा है, तो हर एक सेक्शंस के लिए आप नेक्स्ट और प्रीवियस कर सकते हो। अगर आपको नेक्स्ट सेक्शन पे जाना है तो नेक्स्ट, प्रीवियस पे जाना है तो प्रीवियस। तो इस तरह से इनका यूज करते हैं। उसके बाद लिंक प्रीवियस। तो मैं आपको सेक्शंस को ब्रेक करना बता देता हूँ, सेक्शन ब्रेक करते कैसे। देखिए यहाँ पे हमारा ये पूरा वर्ड डॉक्यूमेंट है ना, ये आप देख सकते हो, ये डॉक्यूमेंट हमारा, मैं इसको थोड़ा सा बड़ा कर लेता हूँ। अब यहाँ पे मैं बाहर क्लिक कर देता हूँ या फिर क्लोज हेडर एंड footer पे क्लिक करूंगा तो मैं बाहर आ चुका हूँ। पहले मैं आपको सेक्शन ब्रेक करके बता देता हूँ। तो कर्सर को मैं यहाँ पे रख लूंगा, यहाँ पे कर्सर रखा और लेआउट में गया, यहाँ से ब्रेक्स एंड यहाँ से सेक्शन ब्रेक क्लिक किया तो यहाँ पर दोस्तों हमारा जो सेक्शन है ना वो ब्रेक हो चुका है, यानी इसका अलग सेक्शन बन गया और इसका अलग सेक्शन बन गया। इसी तरह से आप जितने चाहो उतने सेक्शन बना सकते हो दोस्तों। अब सेक्शंस का मतलब क्या हुआ देखिए, तो अभी अगर मैं इसमें कोई चेंजेस करता हूँ तो वो सभी के ऊपर अप्लाई होगा, क्योंकि यहाँ से अब ये लिंक है। जैसे मैं कर्सर को यहाँ पे रखूंगा तो ये देख सकते हो हाईलाइट हो गया लिंक टू प्रीवियस। अगर आप चाहते हो कि इसमें चेंज हो जाए और इसमें ना हो तो आप इसको डिलिंक कर दीजिए, यहाँ से क्लिक करेंगे तो ये अब इसकी जो लिंक है ना वो हट चुकी है। अब यहाँ पे मैं कोई भी चीज़ टाइप करता हूँ, टाइप किया तो देख सकते हो यहाँ पर तो मैंने चेंज किया लेकिन यहाँ चेंज नहीं हुआ। कंट्रोल जेड कर रहा हूँ, मैंने कर्सर को यहाँ रखा और यहाँ पे मैं क्लिक कर देता हूँ। उसके बाद यस करूंगा। यस करने के बाद यहाँ पे क्या लिखा आ रहा है, सेम एज प्रीवियस, यानी कि ये जो यहाँ पे जो चेंजेस होगा ना वो प्रीवियस जैसा पहले वाला पेज पे है उसी तरह से चेंज हो जाएगा। लेकिन यहाँ पे मैं कर्सर को रखूंगा और इस पर क्लिक करूंगा तो यहाँ पर ये हट जाता है। तो यहाँ पे मैं जैसे चेंजेस कर देता हूँ वर्ड, तो सभी के ऊपर चेंज हो रहा है। तो ये समझ में आया आपको। कंट्रोल जेड कर रहा हूँ, यहाँ पे क्लिक करूंगा, यहाँ से डिलिंक कर दूंगा, उसके बाद मैं चेंज कर सकता हूँ इस पे। उसके बाद यहाँ पे इनका अलग सेक्शन बना करके इस पे अलग चेंजेस कर सकता हूँ और अलग-अलग सेक्शन बना के अलग-अलग मैं यहाँ पे हेडर एंड footer यूज कर सकता हूँ दोस्तों। यहाँ पर दिया गया है प्रीवियस सेक्शन, प्रीवियस सेक्शन पे जाना है तो इस पे क्लिक करना है, नेक्स्ट सेक्शन पे जाना है। इस तरह से हम अलग-अलग सेक्शंस पे जा सकते हैं। दो ही सेक्शन है अभी हमारे पास, तो इस तरह से दोस्तों हम नेक्स्ट एंड प्रीवियस हो सकते हैं। तो यहाँ पर मैं क्लोज हेडर एंड footer पर क्लिक कर देता हूँ। तो ये हमारा दोस्तों हो गया हेडर एंड ये हमारा हो गया footer, जिसमें मैंने यहाँ पे डेट और फाइल पाथ और यहाँ पे पेज नंबर इस तरह से यूज किया है दोस्तों। अब यहाँ पे कुछ ऑप्शन और रह गए हैं, मैंने यहाँ पे डबल क्लिक किया और यहाँ पे डिफरेंट फर्स्ट पेज, अगर आप फर्स्ट पेज को डिफरेंट टाइटल देना चाहते हो तो वो भी दे सकते हो दोस्तों। इसके अलावा यहाँ पे different odd and even pages, इसका मतलब हुआ कि आप ऑड यानी एक तीन पाँच सात इस तरह के कोई पेज है तो उस पर आप अलग हेडर एंड footer यूज कर सकते हो। इसके अलावा इवन पेज यानी कि यानी कि दो चार छः आठ इस तरह के पेज नंबरिंग है, उन पे आप अलग हेडर एंड footer यूज करना चाहते हो तो वो आप यूज कर सकते हो। तो मैं इनमें से कुछ भी नहीं करना चाहता। यहाँ पे हम टेक्स्ट को शो हाइड कर सकते हैं एंड यहाँ पे हेडर एंड footer का यूज हम कर सकते हैं, इनको एडजस्टमेंट कर सकते हैं यहाँ से, जैसे कि मैंने आपको बताया था उसी तरह से। तो ये समझ में आया होगा, ये हमारा हो गया हेडर एंड footer कंप्लीट, जो कि मैंने आपको डिटेल में यहाँ पे बता दिया है। ठीक है, अब हम इसको कर लेते हैं प्रिंट। तो प्रिंट के लिए सिंपल हम ऑफिस बटन पर जाएंगे और यहाँ से प्रिंट पे क्लिक करेंगे। यहाँ पर डायलॉग बॉक्स ओपन हो गया है प्रिंट का एंड यहाँ से हमको प्रिंटर को सेलेक्ट कर लेना है। सेलेक्ट करने के बाद सिंपल यहाँ से ऑल सेलेक्ट करना है, क्योंकि हम सभी पेजेस को प्रिंट करना चाहते हैं ना, तो वन ऑफ सिक्स, तो हम सभी को प्रिंट करेंगे। तो यहाँ पे ऑल को सेलेक्ट रखूंगा मैं और सिंपल यहाँ से नंबर ऑफ कॉपी में वन रखूंगा और यहाँ पर मैं सिंपल ओके पे क्लिक कर देता हूँ।
तो ये देख सकते हो दोस्तों आप, जो हमने हेडर यूज किया था वो इसमें आ गया और हर एक पेज के ऊपर ये हेडर आया है। यहाँ पे आपको दिखाई दे रहा होगा, हर एक पेज के ऊपर ये हेडर आएगा इस तरह से। अब आपके पास चाहे कितने भी पेज हो, सभी के ऊपर ये हेडर इस तरह से प्रिंट होके आएगा। ठीक है, टोटल हमारे पास छः पेज थे। अब इधर नीचे आते हैं और ये हमारे पास आ गया footer. Footer भी इसी तरह से आएगा और ये पेज नंबरिंग के साथ में आएगा, देख सकते हो आप, ये पेज नंबरिंग आ रहा है यहाँ पे। ठीक है, ये देख सकते हो कुछ इस तरह से। तो ये हम हेडर एंड footer use कर सकते हैं। I hope आपको ये समझ में आया होगा। तो इस तरह से दोस्तों हम हेडर एंड footer का यूज करते हैं और अपने काम को आसान बना सकते हैं। I hope आपको ये वीडियो पसंद आया। अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक जरूर कर देना और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना। हम मिलते हैं आपको किसी नेक्स्ट वीडियो में किसी नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।